हेलो फ्रेंड, नमस्ते। आपके अपने शिवांगी किचन हैक चैनल में आप सभी का स्वागत है। घर और किचन में तो हम सभी काम करते हैं, लेकिन इन्हीं कामों को छोटे छोटे टिप्स एंड ट्रिक्स के थ्रू किया जाए तो यही काम काफ़ी आसान हो जाता है। तो चलिए फ्रेंड, हम अपना पहला टिप्स शुरू करते हैं।
देखिए फ्रेंड, कई बार क्या होता है कि जब हमारे कॉटन का कपड़ा है उस पर अगर ब्लड का दाग लग जाता है तो आसानी से छूटती नहीं। तो यहाँ पे मैंने एग्जाम्पल के लिए बेटाडीन रख दी हूँ। तो इस तरीके से अगर ब्लड का दाग लग जाता है तो आसानी से छूटती नहीं है। तो आसानी से छुड़ाने के लिए आप क्या कीजिए, इसके ऊपर सादा पानी डाल दीजिए और उसके बाद कोई भी सोप लीजिए और उसे अच्छी से रफ कीजिए। बहुत ही आसानी से इजीली उसका दाग छूट जाता है। तो देखिए इस तरीके से मैंने इस पे पानी रख के और ये जो साबुन है इसे मैंने रफ कर रही हूँ। सिर्फ एग्जाम्पल के लिए बता दी हूँ। इस तरीके से अगर कभी भी किसी भी कॉटन के कपड़े पर दाग लग जाए तो इस तरीके से आप बहुत ही आराम से और इजी आसानी तरीके से छुड़ा सकते हैं। तो देखिए यहाँ पे टाइम भी नहीं लगता है और पता भी नहीं चलता है। बहुत ही आराम से बहुत ही जल्दी छूट के एकदम उसका दाग का पता भी नहीं चलेगा। देखिए यहाँ पे कितने आसानी से इसके सारे दाग छूट गए हैं। तो इस तरीके से आप कॉटन के कपड़े का दाग छुड़ा सकती हैं। अगर ये आइडिया पसंद आए, टिप्स पसंद आए तो अपने दोस्तों और फैमिली में शेयर कीजिएगा ज़्यादा से ज़्यादा, ताकि उनको भी इसके बारे में पता चल सके। देखिए इस तरीके से हम छुड़ा सकते हैं। अगला टिप्स है इस तरह के, कोई भी शूज को या चप्पल को हम कहीं पे खड़ा करके इस तरीके से रखते हैं तो उसको बार बार फिसल जाता है। तो आप क्या कीजिए, कोई भी कपड़ा सुखाने वाला चिमटा लीजिए इस तरीके से और इसके फीता में लगा दीजिए और कहीं पे भी जब आप इसे रखेंगे तो एक साथ ही दोनों रहेंगे, इधर उधर गिरेंगे नहीं। तो इस तरीके से आप खड़ा करके रख सकती हैं। या फिर कई बार क्या होता है कि हमें कहीं खुले जगह में रखना होता है तो जब उसे हमें खड़ा करके रखने की जगह नहीं मिलती है, तो आप क्या कीजिए, इस तरीके से ये जो फीता है इसके अंदर साइड से निकाल दीजिए और इसमें आप फंसा दीजिए। इस तरीके से दोनों चप्पल में फंसा के आप कहीं पे भी जब रखेंगे तो देखिए कितने आसानी से हमें इसके जितना भी पानी है सारे आराम से निकल जाएंगे और सूख जाएंगे बहुत ही आसानी से। कहीं पे भी आप रखेंगे तो हमें इसके ओट लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी और बहुत ही आराम से हमारे कोई भी शूज या चप्पल को सुखा सकते हैं इजी तरीके से। अगला टिप्स है इस तरह के खीरे को लेकर। कई बार क्या होता है कि जब हम खीरा को कट करते हैं तो कड़वा निकल जाता है। तो आप क्या कीजिए, खीरा जब भी काटना हो तो आप इस तरीके से बीच से खीरा को काटिएगा। इस तरीके से जब खीरा को कट करेंगे तो हमारा खीरा कड़वा नहीं होता है। जब भी खीरा को कट करना हो तो इसी तरह से खीरा को कट कीजिएगा। और आप इसे छील लीजिए और जिस भी तरह से आप खाना चाहती है, चाहे आप इसे सलाद बनाए या फिर इसी तरह से कट करके खाइए, आपको कड़वा बिल्कुल भी नहीं लगेगा। अगला टिप्स है इस तरह के सेलो टेप को लेकर। हमें सेलो टेप की ज़रूरत किचन में बार बार पड़ती है। किसी भी सामान को रखना होता है तो उसे चिपका के रखने के लिए ताकि उसके अंदर हवा ना जाए। तो आप क्या कीजिए, इस तरह से जो सेलो टेप का कॉर्नर है इसे खोल लीजिए और थोड़ा सा इसे खोल लीजिए और इस तरीके से हमें मोड़ के इसे चिपका देना है। इस तरीके से जब चिपका देंगे तो इसमें एक होल बन जाएगा। आप इसे कहीं पे भी हैंग कर सकती है इस तरीके से। तो देखिए यहाँ पे मैंने हैंग करके भी दिखा देती हूँ। आप इसे इस तरीके से हैंग कर दीजिए और जब भी ज़रूरत पड़े आप निकालिए, यूज कीजिए और इसे फिर सामने ही इसे हैंग करके रख दीजिए।
अगला टिप्स है इस तरह के छलनी को लेकर। कई बार क्या होता है कि हमारा जो छलनी है टूट जाता है, उसको हम यूज नहीं करते, ऐसे ही फेंक देते हैं। तो इसका कई तरह से यूज करना बताऊंगी, तो चलिए इसका यूज करना देख लेते हैं। इसे इसका यूज हम कैसे करेंगे इसे हम। तो उसके लिए देखिए यहाँ पे मैंने मच्छर मारने वाली बैडमिंटन ले ली हूँ। इस तरीके से ले लीजिए और इसमें जितने भी नट है उसे आप खोल लीजिए, बहुत ही आसानी से खुल जाती है। तो इस तरीके से हमें सारे नट को खोल लेना है और इसे जब खोलने पे हमें इसमें से तीन लेयर निकलती है। तो आपको दिखाती हूँ। देखिए यहाँ पे मैंने पहले से निकाल के रखी हूँ। तो इस तरीके से निकाल लीजिए और इसका यूज हम करेंगे इसी छलनी में। देखिए यहाँ पे जो छलनी है इसे आप उसके ऊपर रखिए और इसके चारों साइड से आप पिलास के हेल्प से इसे फोल्ड कर दीजिए ताकि इसका शेप ले ले। तो इसका देखिए यहाँ पे मैंने आपको करके दिखाती हूँ। देखिए यहाँ से इस तरीके से मैंने फोल्ड कर दी हूँ। आप इसी तरीके से फोल्ड कर दीजिए। अब हमें इसके अंदर डाल देना है। देखिए बहुत ही आसानी से ये इसके अंदर आ जाते हैं। इस तरीके से इसमें हमें डाल देना है। अब इसका यूज हम कहाँ करेंगे तो चलिए आपको दिखाती हूँ। इसका यूज हम करेंगे
देखिए यहाँ पे हमें दूध को ढकने के लिए जाली खरीदना पड़ता है। तो आप इस तरीके से जब आपकी छलनी टूट जाए तो इसे बिल्कुल फ्री में इस तरीके से बना के रख सकती है, हमें ख़रीदने की ज़रूरत भी नहीं पड़ेगी। तो इस तरीके से एकदम बिल्कुल फ्री में बन के तैयार हो जाएगा हमारे दूध ढकने के लिए। अगला टिप्स है इसी छलनी को लेकर, तो इसका यूज हम इसे कभी होता है हमें ढोकला बनाना होता है या केक बनाने के लिए स्टैंड की ज़रूरत पड़ती है, तो इस तरीके से या फिर कोई भी गर्म सामान को रखने के लिए इस तरीके से हम यूज कर सकते हैं, तो हमें स्टैंड की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अगला टिप्स है यहाँ पे इस तरीके से मैंने रोल का पैकेट लिया हूँ, तो इस तरीके से लेना और इसे मैंने कट कर दी हूँ। तो इसी तरीके से किसी भी सामान का पैकेट हो, यहाँ पे कोलगेट का भी पैकेट ली हूँ या फिर इस तरीके का रोल हो, उसे भी इसी साइज में कट कर लीजिए। और यहाँ पे मैंने केक का केक प्लेट होता है उसी का मैंने यहाँ पे यूज की हूँ। तो इस तरीके से लेना है, इसके ऊपर इस तरीके से रख दीजिए, हमारा बहुत ही सुंदर सा organizer बन के तैयार हो जाएगा। तो इस तरीके से इसमें हमें कोई भी सामान इसके ऊपर हम रख सकते हैं। कई बार होता है हमारे किचन में बहुत ही कम स्पेस होता है, तो इस तरीके से बना के आप कोई भी सामान इसके ऊपर नीचे रख सकते हैं। बहुत ही कम जगह में हमारा बहुत ही ज़्यादा सामान आ जाएगा। इसके ऊपर हम यही टूटी वाली छलनी रखने वाली हूँ ताकि इसमें और भी ज़्यादा सामान रख सकूँ। तो देखिए फ्रेंड, इस तरीके से हम यूज कर सकते हैं ताकि इसमें बहुत ही ज़्यादा सामान आ सके। अगर आपके पास भी इस तरीके से कोई भी सामान टूट जाता है, कोई छलनी हो या फिर इस तरीके का डिब्बे का ढक्कन हो, तो इस तरीके से हम रख के अपने किचन में बहुत ही आसानी से इसे बहुत ही इजी तरीके से बना के यूज कर सकते हैं। कई बार क्या होता है कि हमारे सामान टूट जाता है तो उसे हम फेंक देते हैं ताकि हमें समझ नहीं आता इसका यूज हम कहाँ करें, कैसे करें, किस तरीके से करें। तो इस तरीके से हम करके बहुत ही अपना समय और पैसा भी बचा सकते हैं।
आज का वीडियो यहीं तक का था। अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कीजिएगा और आज के वीडियो में कौन सा वाला आइडिया आपको अच्छा लगा मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा। वीडियो देखने के लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद।